Hello my dear students, welcome करता हूं मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो आज छोटू शॉर्ट करने वाले हैं हम of the chapter aldehyde, ketones and carboxylic acid. इस पूरे चैप्टर को हम 15 मिनट्स में कर देंगे, मतलब जो भी इस चैप्टर के मेन मेन से पॉइंट है। ये चैप्टर जस्ट एक फास्ट ट्रैक रिवीजन है, है ना, जो मेन मेन पॉइंट बताएगा। बट डिटेल के लिए मैं स्टिल रिकमेंड करूंगा कि आपको वन शॉट देखने चाहिए, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने चाहिए जो मैंने ऑलरेडी करवा दिए हैं। तो अगर आप जेई या नीट के स्टूडेंट हो, प्रिपेयर कर रहे हो जेई के लिए, नीट के लिए, तो आपको हमारा चैनल DHAIRAV ACADEMY भी जरूर से सब्सक्राइब करना चाहिए यार। जैसे इसके 5000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे, यहाँ पर वीडियो होनी स्टार्ट हो जाएंगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस लेक्चर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी Telegram Channel जो कि Bharat Panchal sir के नाम से है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Aldehyde, ketones and carboxylic acid organic chemistry का सबसे बड़ा चैप्टर होता है ये। देखिए Aldehyde एंड Ketones जो है ये कार्बोनिल फैमिली से बिलोंग करते हैं। अब ये कार्बोनिल फैमिली किस बीमारी को कहते हैं सर? जहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ होता है। और एक होता है Carboxylic Acid. कार्बोक्सिल में क्या होता है, एक तो कार्बोनिल ग्रुप होता है, carbonyl group is C double bond O, और एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है ओ एच, ठीक है। Carbonyl compounds are S P two hybridised containing, S P two क्यों बोलते हैं? क्योंकि कार्बन ने डबल बॉन्ड बना रखा है। C double bond O functional group are called aldehyde ketones. Aldehyde में क्या होता है, सी डबल बॉन्ड ओ है, एक बॉन्ड हाइड्रोजन के साथ हो, अगर एक भी बॉन्ड हाइड्रोजन के साथ नहीं है तो उसे आप लोग कीटोन बोलने लगोगे। आगे मूव करते हैं, प्रिपरेशन कैसे बनाया जाएगा इसको। अच्छा कमेंट सेक्शन में एक बार बताना यार, आ, इसको क्या बोलेंगे, इसका नाम बताना कमेंट सेक्शन में एक बार, आईपीएसी नेम क्या होगा इसका, बहुत पॉपुलर सा नाम होता है इसका, और एक इसका नाम भी बता देना लगे हाथ। चलो रोजनमंड रिडक्शन है, मेरी फेवरेट रिएक्शन है। रोज रोज वर्ड सुनते ही मेरे दिमाग में एक नाम आता है, पी दी, प्रंजल दीदी, सुना होगा ना, बालम थानेदार चलावे जिप्सी, वो वाली बात है। तो इसमें क्या होगा, प्रंजल दीदी बड़ी सोनी। होता क्या है इस रिएक्शन में, आप लोग एसिड क्लोराइड लेते हो, एसिड क्लोराइड से Aldehyde बनाते हो, और कैसे बनाया जाता है, इसके सीएल को हटाएंगे ऐसे, इधर लगेगा एच, इधर लगेगा एच, ये बन जाएगा Aldehyde और ये बन जाएगा एच सी एल। एक होती है स्टीफन्स रिडक्शन। स्टीफन्स रिडक्शन को रखो, स्टीफन शाना Aldehyde बना गया, शाना साइनाइड से Aldehyde बनाओगे। रिएजेंट क्या लेना है, S N C L two with H C L और फिर इसकी हाइड्रोलिसिस। तो क्या हो जाएगा, ये हट जाएगा, इसके पास एच एच लगेंगे, ये एन एच थ्री बनेगा और इसके पास लगेगा सी एच ओ। एक गैटरमैन कोच रिएक्शन है, इस रिएक्शन को फ्रीडल क्राफ्ट फॉर्माइलेशन की तरह ट्रीट कर सकते हो। फ्रीडल क्राफ्ट फॉर्माइलेशन में क्या होगा, जैसे बेंजीन है, बेंजीन की रिएक्शन आप लोगों ने कराई एच सी ओ सी एल के साथ in the presence of anhydrous A L C L three, तो क्या होगा, ये ग्रुप लगेगा इधर, ठीक है बेटा। तो बेंजीन के ऊपर क्या लग गया, सी एच ओ। एंड मैं बार बार एक ही बात बोलता हूँ कि अगर आपको किसी नेम रिएक्शन की उससे अच्छी ट्रिक पता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, श्योरली मैं यूज़ करूंगा अगर बहुत अच्छी हुई ट्रिक तो, ठीक है। उसके बाद आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट अभी हमारे पास क्या होगा, बेंजीन, बेंजीन इधर है सी ओ एच सी एल। गैटरमैन कोच में क्या होगा, benzene C O H C L anhydrous A L C L three C U C L, तो यहाँ से ये ग्रुप जो है बेंजीन के ऊपर लग जाएगा। एक है इटार्ड रिएक्शन, इटार्ड को मैंने ऐसे याद रखा हो, तोतले बेंजल क्रो मिलेगा कल, क्रो मिलेगा कल, क्रोम मिलेगा कल से हमारा क्या बनता है, chromyl chloride, that is C R O two C L two. तोतले यानी आप लोगों ने टोलविन लेना है, उसकी रिएक्शन करानी है क्रोमिल क्लोराइड के साथ, तो आपसे बेंजल बन जाएगा। बेंजल यानी बेंजल्डिहाइड, तोतले बेंजल क्रोम मिलेगा कल, तोतले से टोलविन से benzaldehyde in the presence of chromyl chloride. आगे मूव करते हैं प्रिपरेशन। अब वो जो जितनी भी रिएक्शन थी वो थी सिर्फ Aldehyde की प्रिपरेशन के लिए। अगर आपको दोनों प्रिपेयर करने हैं देन क्या, जैसे आप अल्कोहल ले लो, अल्कोहल की डिहाइड्रोजनेशन ऑक्सीडेशन अपने लास्ट उसमें भी क्या होगी, तो जैसे आप डिहाइड्रोजनेशन करोगे तो यहाँ से हाइड्रोजन बाहर निकल जाएंगे, तो ये C H three C H O which is aldehyde. Secondary alcohol लोगे, अगेन इसके भी एच बाहर निकल जाएंगे, कीटोन बन गया, ठीक है। आप अच्छा टर्सरी अल्कोहल की डिहाइड्रोजनेशन पॉसिबल नहीं होती है, क्यों पॉसिबल नहीं होती, वहाँ पर डिहाइड्रेशन हो जाएगी। देखो अगर आप, ओके वेरी नाइस, ज़्यादा आगे आगे ये था, ठीक है। जैसे ये C H three C C H three C H three O H, अगर आपने यहाँ पर ले लिया कॉपर और तापमान ले लिया पाँच सौ तिहत्तर केल्विन, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर डिहाइड्रेशन हो जाएगी और यहाँ पर हमारा अल्किन बनने लगेगा, C H three C H three double bond C H two. अच्छा अगर आप अल्काइन लेते हो, अल्काइन में आप मार्कोनिकोफ रूल के अकॉर्डिंग एडिशन करोगे वाटर की, तो एक जगह पर एच चला जाएगा, एक जगह पर ओ एच चला जाएगा, डबल बॉन्ड बनेगा सिंगल में। देखो एक जगह एच चला गया, एक जगह ओ एच, तो ये एक इनोल बन चुका है। तो इनोल में टोटोमराइजेशन होगी, डबल बॉन्ड माइग्रेट कर जाएगा टुवर्ड्स मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव और हाइड्रोजन माइग्रेट कर जाएगा इधर, ये बन गया C H three C H O. अगर आप बेंजीन लोगे, बेंजीन की करवा दो किसी के साथ भी रिएक्शन, जैसे बेंजीन है, बेंजीन की आप लोग एसाइलेशन करा दो, C H three C O C L है, तो यहाँ पर लग जाएगा बेंजीन के ऊपर क्या, सी ओ सी एच थ्री। आप बेंजीन की बेंजोलेशन करवा दो, बेंजोलेशन में क्या करोगे, बेंजीन सी ओ सी एल, तो ये ग्रुप लग जाएगा, ये क्या बन जाएगा, बेंजीन सी ओ बेंजीन, इसे बोलते हैं बेंजोफिनोन, इसे बोलते हैं acetophenone. Anhydrous A L C L three लेना है, ठीक है। आगे मूव करते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज। अगर आप बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर की बात करते हो, पहले बताया है सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट हाइड्रोकार्बन, फिर हैलोल्केन, फिर ईथर, Aldehyde, कीटोन से ज़्यादा अल्कोहल और सबसे ज़्यादा होता है Carboxylic Acid का। अगर आप Aldehyde Ketones की सोल्युबिलिटी की बात करते हो, थोड़े बहुत पानी में घुल जाते हैं ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और ये बहुत ही ना, इनकी फ्रेगरेंस बहुत स्वीट होती है, ठीक है। तो फ्रेगरेंस, फ्रेगरेटिंग मतलब इसका सेंट वगैरह में भी यूज़ कर सकते हैं हम लोग। अच्छा, जितना हमारा कार्बन का मास बढ़ता जाएगा, हायर मेंबर्स होते जाएंगे, ये हमारे पास इनसॉल्युबल होते चले जाएंगे इन वाटर। आगे मूव करते हैं न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। देखो बेटा यहाँ पर हमारे पास क्या है, जैसे सी डबल बॉन्ड ओ है, ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ऑक्सीजन पे नेगेटिव आएगा, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो अगर कोई न्यूक्लियोफाइल आगे जुड़ना चाहे, nucleophile nucleus lover, positive lover, तो वो यहाँ पर आकर जुड़ जाएगा। ये एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, है ना, तो न्यूक्लियोफाइल यहाँ पर आकर जुड़ा। अच्छा देखिए, ये एक न्यूट्रल स्पीसीज था, न्यूट्रल से अभी आयनिक बन रहा है, याद रखिए हमेशा वो स्टेप स्लो होता है, तो न्यूक्लियोफाइल आके कार्बन पे जुड़ जाएगा। फिर ऑक्सीजन पे नेगेटिव है तो यहाँ पर एच पॉजिटिव आएगा, स्लो फास्ट कैसे होता है? न्यूट्रल से आयनिक हमेशा स्लो होता है, स्टेबल से अनस्टेबल कोई नहीं चाहता बनना, दैट्स वाई वो स्टेप स्लो होते हैं। अब ये आयनिक से न्यूट्रल बनेगा तो ये स्टेप फास्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल जुड़ गया कार्बन के पास, न्यूक्लियोफाइल जो इलेक्ट्रॉन रिच होगा या जिस पे नेगेटिव चार्ज होगा। रिएक्टिविटी ऑर्डर की बात करें तो Aldehyde देखना कौन सा गरीब है और किस पे इजीली अटैक पॉसिबल है। तो दो रीजन देखे जाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक रीजन, स्टेरिक रीजन, जिस पे भीड़ भाड़ कम हो, जिसके पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो। तो देखिए यहाँ पर रिएक्टिविटी का ऑर्डर है, Aldehyde है, उससे सबसे पहले है मिथेनल, मिथेनल पे क्योंकि बहुत छोटे छोटे ग्रुप हैं, और सबसे लेट रिएक्शन होती है इस पे, बेंजोफिनोन पे, क्योंकि ये देखो इस पे अटैक ही पॉसिबल नहीं है। क्लियर है? अच्छा, जैसे आप लोग रिएक्शन करा रहे हो विद एच सी एन, तो इसमें एच पॉजिटिव होगा, सी एन नेगेटिव होगा, carbon negative goes to carbon के पास से जाएगा वो, और ये इधर चला जाएगा, इसे साइनोहाइड्रिन बोलते हैं। एक एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन होती है, अमोनिया या अमोनिया के डेरिवेटिव के साथ होती है। बहुत सिंपल सी रिएक्शन होती है। जैसे आपने अमोनिया ले लिया है, अमोनिया का कोई डेरिवेटिव ले लिया, डेरिवेटिव का मतलब क्या है कि उसमें से एक हाइड्रोजन हट जाएगा, यहाँ पर कोई ग्रुप आ जाएगा, है ना। वो ग्रुप एल्काइल हो सकता है, हाइड्रोजन हो सकता है, अराइल हो सकता है, ओ एच हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जैसे ये है एन एच टू, इस ग्रुप जेड की जगह पर ओ एच लग गया, इसे बोलते हैं हाइड्रोक्सिलामाइन। एन एच टू, इस जेड की जगह एन एच टू लग गया, इसे बोलते हैं हाइड्रोजन, ठीक है। बहुत सारे, जैसे ये है, है ना, एन एच टू, इस जेड की जगह पर लग गया एन एच बेंजीन, इसे बोलते हैं फिनाइल हाइड्रोजन। रिएक्शन कितनी सिंपल है, मतलब मुझे तो सबसे सिंपल यही रिएक्शन लगती है चैप्टर में। तो ये पोर्शन यहाँ से बाहर निकल जाएगा, है ना, तो ये पोर्शन बाहर निकल गया, एच टू बाहर निकल जाएगा, बाकी सिंपल सी रिएक्शन है यार, है ना। एलिमिनेशन होगी वाटर की और फिर जुड़ जाएंगे सी डबल बॉन्ड, इधर एन और जेड। ये होती हैं कार्बोनिल ग्रुप की एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इनकी और केमिकल प्रॉपर्टीज की। जैसे सबसे पहले मैं रिडक्शन की बात कर रहा हूँ। अब डिपेंड कर, देखो यार, बहुत ज़रूरी है कि आप अटैकिंग रिएजेंट समझो कि रिएजेंट कौन सा है, कौन क्या करेगा। अगर आपने रिडक्शन करवाई है एच टू के साथ विद निकल प्लेटिनम पैलेडियम, इसे हाइड्रोजनेशन बोलते हैं, या फिर आपने L I L H four ले लिया, N A B H four ले लिया। अच्छा, N A B H four के बारे में एक बात याद रखना, ये एस्टर की रिडक्शन नहीं कर सकता है, कभी भी नहीं कर सकता। चलो, तो ये इनको कन्वर्ट करेंगे अल्कोहल में। जैसे कि ये Aldehyde है, Aldehyde प्राइमरी अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। अगर आपके पास कीटोन है तो वो सेकेंडरी अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। अगर आपके पास नेम रिएक्शन आ जाए, जैसे क्लेमेंशन रिडक्शन आ गई, वुल्फ किशनर रिडक्शन आ गई, या फिर आपके पास आ गया H I hydrogen iodide with red phosphorus, ये आप लोगों ने बायोमोलिक्यूल में पढ़ा होगा, ये बहुत स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है। ये सीधा क्या करता है, Aldehyde को कीटोन को हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट कर देता है। इसको मैंने ऐसे याद रखा हुआ है, ए के चला हाई कोर्ट, ए के मतलब Aldehyde या कीटोन से आप लोग हाई कोर्ट हाइड्रोकार्बन बनाते हो, ठीक है। अब आपने रिएजेंट याद रखना है, क्लेमेंशन में क्या होगा, amalgamated zinc with H C L, Wolff Kishner में क्या होगा, hydrazine K O H ethylene glycol. तो देखो बेटा, जैसे ये ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन हट जाता है और यहाँ पर हाइड्रोजन लग जाता है, मतलब पूरा प्रॉपर हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे मैं समझाता हूँ कि अगर आपने इन दोनों में से किसी रिएक्शन में, या फिर वो जो मैंने बताया है H I with red phosphorus, आपने ये ले लिया C S three C double bond O, आप लोगों ने उसकी रिएक्शन करा दी है Z N H G with H C L, तो कॉमन सेंस है कि यहाँ पर रिडक्शन हुई होगी, यहाँ पर एच टू और यहाँ पर भी एच टू आया होगा क्योंकि दो बॉन्ड तोड़े ना, C S three C H three plus H two. अब ये मत बोलना सर ये सी एच थ्री कैसे हुआ, भाई ये एच टू और एच एच थ्री हो गया ना, और प्लस में वाटर। इसके बाद है हैलोफॉर्म रिएक्शन, ये इस रिएक्शन से मिलता जुलता एक नाम आता है आयोडोफॉर्म रिएक्शन। अब ये बात है कि रिएक्शन कहाँ शो की जाएगी, अगर कहीं पर भी आपको C H three C double bond O group दिख रहा है, कहीं पर भी सी एच थ्री सी मतलब एक तरफ मिथाइल ग्रुप और सी डबल बॉन्ड ओ है, या फिर C H three C H O H group दिख रहा है, तो वहां पर ये रिएक्शन होगी, ठीक है। हैलोफॉर्म रिएक्शन में एन ए ओ एक्स डालते हो, क्या बनता है, जो मिथाइल ग्रुप है, जो आप देख रहे हो ना मिथाइल ग्रुप होना बहुत जरूरी है, उस मिथाइल ग्रुप से हमारा क्या बनेगा, आयोडोफॉर्म या हैलोफॉर्म सी एच एक्स थ्री। इस बचे हुए पोर्शन से क्या बनेगा, sodium salt of acid R C double O N A. अगर आप एन ओ एक्स के साथ रिएक्शन करा रहे हो तो एन ओ एच बन जाएगा, या फिर आयोडोफॉर्म में आप स्पेसिफिक रिएजेंट लेके आते हो I two and N O H, तो आपका प्रोडक्ट में इसके अलावा, इन दोनों के अलावा क्या बनता है, पणियल नाई H two O N I, इसे पणियल नाई बोलते हैं। अच्छा, एक रिएक्शन होती है बहुत पॉपुलर है, एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन। इसकी खास बात क्या है, aldehyde and ketones having at least one alpha hydrogen, alpha hydrogen होना चाहिए। देखो जैसे कि ये मेरे पास Aldehyde है, ठीक है, ये कार्बन है, ये कार्बन है अल्फा, ये है बीटा, ये है गामा। इसके पास जो हाइड्रोजन होते हैं वो अल्फा होते हैं, ये बीटा हाइड्रोजन कहलाएंगे, ये गामा, मतलब आपके पास अल्फा हाइड्रोजन होने चाहिए। Undergo a reaction in the presence of dilute alkali, dilute NaOH, dilute KOH के प्रेजेंस में रिएक्शन होती है to give beta unsaturated carbonyl compound. Unsaturated मतलब डबल बॉन्ड बन जाएगा और कार्बोनिल कंपाउंड रहेगा। देखो जैसे एल्डोल कंडेंसेशन में ये है मेरे पास, ये एक Aldehyde है, ये एक Aldehyde है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, ये एच टू बाहर निकलेगा इस ओ के साथ, एच टू बाहर निकल गया, तो यहाँ पर क्या बच गया, सी एच थ्री सी एच और ये है सी एच सी एच ओ, और इनके बीच में डबल बॉन्ड हो गया। एक रिएक्शन समझ में आ रही है बात कि नहीं, यहाँ से ओ गया है, यहाँ से एच टू गया है, और ये दोनों आपस में जुड़ गए with the help of double bond, unsaturated carbonyl group, ठीक है। इसके बाद है कैनिजारो रिएक्शन। कैनिजारो खास बात क्या है कि ये कहाँ पर आती है, Aldehyde, ऐसे Aldehyde जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता और कंसंट्रेटेड अल्कली लेते हो, जैसे बेंजीन सी एच ओ है, है ना, ये अल्फा कार्बन है, है ना, जो फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा है। अगर आप इसके पास देखोगे तो इसके पास नो अल्फा हाइड्रोजन, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं होगा। आप लोगों ने इसकी रिएक्शन कराई है कंसंट्रेटेड NaOH के साथ, तो डिसप्रपोर्शनेशन होगी। डिसप्रपोर्शनेशन मतलब ऑक्सीडेशन भी होगी, रिडक्शन भी होगी। कैसे करना है, बेंजीन दोनों है, दो को अलग अलग, कार्बन दो है, दोनों कार्बन अलग अलग। अब दो हाइड्रोजन एक के पास भेजो, दो ऑक्सीजन एक के पास भेजो। रिपीट करो, दो बेंजीन अलग अलग, दो कार्बन अलग अलग, दोनों हाइड्रोजन एक के पास, दोनों ऑक्सीजन दूसरे के पास। जिसके पास हाइड्रोजन गए हैं दो, उसकी रिडक्शन हुई है, जिसके पास ऑक्सीजन गए हैं दो, उसकी ऑक्सीडेशन हुई है। और NaOH को कैसे तोड़ोगे, OH भेज दो जहाँ पर एक भी O नहीं है, Na भेज दो दूसरे वाले के पास। इसे बोलते हैं सोडियम बेंजोइट, इसे बोलते हैं बेंजाइल अल्कोहल। आगे आ जाओ, preparation of carboxylic acid. Carboxylic acid किस कैसे बना सकते हो, फ्रॉम अल्कोहल। जैसे प्राइमरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करोगे तो Aldehyde बनेगा, फिर उसकी ऑक्सीडेशन करोगे तो Carboxylic Acid बनेगा। फिर अल्काइल बेंजीन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है अल्काइल बेंजीन। बेंजीन के ऊपर कहीं पर भी अल्काइल ग्रुप लग जाए, बस जो बेंजाइल कार्बन है उसके पास हाइड्रोजन हो, ठीक है, उसको ट्रीट कर दो कि M N O four K O H के साथ, एस थ्री ओ पॉजिटिव के साथ, तो वो आपका बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट होगा। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ले लो, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को रिएक्ट करवा दो विद कार्बन डाइऑक्साइड, तो यहाँ पर ये आर जाएगा इस कार्बन पे और इस ओ के साथ लग जाएगा एच, बस ये हुआ है।
ये ओ है, सी डबल बॉन्ड ओ, ये कार्बन गया है इधर और ऑक्सीजन के साथ क्या गया है, एच। फ्रॉम नाइट्राइल, नाइट्राइल की जब एच टू ओ के साथ रिएक्शन कराते हो तो अमाइड बनता है, है ना, benzene C double bond O N H two, और फिर जब दोबारा से इसकी रिएक्शन वाटर के साथ कराओगे तो यहाँ पर आएगा एच ओ एच, है ना। तो ये क्या बन गया, ये वाला portion R C double H और प्लस में हमारा बन जाएगा भाई। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं about physical properties of carboxylic acid. तो they exist in dimeric form due to intermolecular hydrogen bonding. ये कैसे होते हैं सर? जैसे कि Carboxylic Acid है R C double bond O O H, इधर है R C double bond O O H, तो यहाँ पर इनकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी, है ना, डाइमर की फॉर्म में ये एग्जिस्ट करता है। इसके अलावा इनका हायर बॉइलिंग पॉइंट होता है देन Aldehyde, Ketones, अल्कोहल, सभी फंक्शनल ग्रुप से ज़्यादा होता है, वो भी डाइमराइजेशन की वजह से। इनकी सोल्यूबिलिटी घटती चली जाती है with increase in carbon atom, और ये कुछ नई बात नहीं है, ये हर एक फिजिकल प्रॉपर्टीज में आपने बात की ही है, ठीक है। आगे मूव करते हैं एसिडिक नेचर। तो Carboxylic Acid बहुत बढ़िया एसिड होते हैं और इवन जितने फंक्शनल ग्रुप उनमें सबसे अच्छा Carboxylic Acid को ही एसिड माना जाता है। नाम ही एसिड आ रहा है, है ना, बाकी नाम पे मत जाया करो, गुलाब जामुन में गुलाब भी नहीं होता है, जामुन भी नहीं होता है, बट यस ये एसिड होते हैं, ठीक है। ये क्या करेगा, ये अपना एच दे देगा, ये एच दे देगा तो ये बन जाएगा R C double bond O, O negative और एच पॉजिटिव। तो ये एच पॉजिटिव डोनेट करने के बाद हमारे पास बन चुका है कार्बोक्सिलेट आयन। क्या बन चुका है भाई, कार्बोक्सिलेट आयन। लिखा गया है carboxylic acid are most acidic due to the formation of carboxylate ion. अभी जो नेगेटिव चार्ज आया है ये रिडिस्ट्रीब्यूट हो सकता है आपस में, इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, इधर डबल बॉन्ड आ जाएगा, तो इसे बोलते हैं रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड, है ना। और यहाँ पर बल्कि ये फिनॉल से भी ज़्यादा एसिडिक है। फिनॉल में जो नेगेटिव चार्ज आता है पहले ऑक्सीजन पे आता है फिर कार्बन पे आता है, बट जबकि कार्बन पे नेगेटिव चार्ज नहीं आना चाहिए। और यहाँ पर जो नेगेटिव चार्ज है ऑक्सीजन पे ही आता है, जबकि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव ही है, तो जहां पर नेगेटिव चार्ज आना चाहिए वहीं पर नेगेटिव चार्ज आता है Carboxylic Acid में। दैट्स वाई Carboxylic Acid ज़्यादा अच्छा एसिड है। और ये सारे जो क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट NCERT क्वेश्चन में मैंने विद रीजनिंग अच्छे से समझा रखा है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। Carboxylic acid are most acidic due to the formation of carboxylate ion which is resonance stabilise, है ना। अगर कहीं पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो वो इंक्रीज करते हैं एसिडिटी, अगर कहीं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है तो वो डिक्रीज करते हैं एसिडिटी, एसिडिटी कॉमन सेंस है। अगर एस कैरेक्टर बढ़ता है, एस कैरेक्टर बढ़ने से एस क्योंकि न्यूक्लियस के पास है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है, इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर बढ़ने से एसिडिटी बढ़ती है अगेन। अच्छा, जितना इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा कोई इलेक्ट्रो होगा कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, उतनी उसकी एसिडिटी ज़्यादा होगी। मैं समझाता हूँ, जैसे एफ और सी एल में से फ्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो अगर कहीं पर भी फ्लोरीन ज़्यादा, फ्लोरीन लगा होगा तो उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी देन क्लोरीन से। क्लियर है, समझ रहे हो मेरी बात कि नहीं समझ रहे हो? जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं, ये है C H two F C double H, C H two C L C W H. अब दोनों ही इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो ज़्यादा एसिडिक कौन सा होगा भाई, ये वाला, क्योंकि इसके पास ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रो विड्रॉइंग ग्रुप है। अच्छा, इसकी डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन है, क्लास इलेवंथ में पढ़ी होगी। आर सी डब्ल्यू एन ए की रिएक्शन आप लोगों ने एन ओ एच के साथ करवाई, इसे सोडा लाइम बोलते हैं, ये कास्टिक सोडा है, ये क्विक लाइम है, तो ये पोर्शन यहाँ से बाहर निकल जाता है और हाइड्रोकार्बन बन जाता है। एक एच वी जेड रिएक्शन होता है, हेल वोल हार्ड जेलिंस्की रिएक्शन बोलते हैं इसे। इसमें भी अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, और अल्फा हाइड्रोजन कैसे तैसे फैलते हैं, फुल क्लोरीन लेते हैं, रेड फॉस्फोरस, तो ये क्लोरीन इसके पीछे पड़ जाता है, एच हटेगा, इधर एक्स लग जाएगा, है ना। इसके अलावा आर सी डब्ल्यू एच की रिएक्शन आर डैश ओ एच के साथ कराई आप लोगों ने, तो ये बन जाएगा वाटर, ठीक है, और ये ester. P C L three, P C L five, S O C L two कुछ भी करा दो तो यहाँ पर ये ओ एच हटेगा और उनमें से सी एल लग जाएगा, R C O C L. N H three के साथ कराओगे ये ओ एच हटेगा, एन एच टू बन जाएगा, that is amide. C W H group की बात करते हैं तो ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है और मेटा डायरेक्टिंग है। सर हमें कैसे पता चलता है कोई एक्टिवेटिंग है कोई डीएक्टिवेटिंग है? बेंजीन के ऊपर कोई ग्रुप लगा है, उस ग्रुप के पास अगर लोन पेयर है तो वो एक्टिवेटिंग है, तो जब भी अटैक होगा वो ऑर्थो एंड पैरा पे होगा, 99% ऐसा ही है। और अगर बेंजीन के ऊपर कोई ग्रुप है और उसने लोन पेयर बना रखे, पाई बॉन्ड बना रखा है, तो वो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप कहलाएगा। जैसे सी डब्ल्यू एच की बात करो तो जैसे बेंजीन के ऊपर लगा है तो C double bond O O H ऐसे होता है, तो पाई बॉन्ड बना रखा है, अगर पाई बॉन्ड बना रखा है तो वो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होता है, ठीक है। C W H is deactivating and meta directing. तो जैसे आपने इसकी नाइट्रेशन की तो N O two group meta position पे लगेगा, आपने इसकी ब्रोमिनेशन की तो बी आर मेटा पोजीशन पे लगेगा। और ये रिएक्शन भी इतने ईजिली नहीं होती हैं, है ना, बड़ा ड्रास्टिक कंडीशन ली जाती हैं। जाते जाते कुछ रिएक्शन, कुछ क्वेश्चन है। एक है ये, इसे बोलते हैं बेंजोइक एसिड, ये है नाइट्रोबेंजोइक एसिड, इनमें से ज़्यादा एसिडिक कौन है? और ये बेंजीन सी ओ सी एल है, P D B S O four है। इस रिएक्शन का नाम क्या है और यहाँ पर जो कंपाउंड बनेगा उसका नाम क्या है?